लालू पड़ी बार के कई सदस्यों के ऊपर CBI और ED की दविस लगातार जारी है बीते दिनों CBI के दोवारा राबडी देवी, लालू परसाद यादब, मीसा भार्ती और तेजश्री यादब को समन जारी किया गया दिल्ली इस्थित राउज एवेन्यू कोर्ट में उन सब की पेसी होनी थी तो राबडी देवी पटना से दिल्ली पहुँची और वहाँ पहले से मौझूद लालू यादब, मीसा भारती भी कोर्ट पहुचे इन सभी को कोर्ट के दोवारा जवानत दे दिया गया तो राबडी देवी बिहार विधान मंदल में चल रहे बज़र सत्र में भाग लेने के लिए बिहार विधान परसित पहुची आज दरसाल लावरी डेवी जब जमानत मिलने बाद पटना पहुंची तो उनसे यह सवाल किया गया था जमील लेकर नौकरी देने के मामले में लावल पडिवार लगातार घिरता दिख रहा है लगातार CVI के जोरा समन जारी किया जा रहा है हलाकि निसरी यादब बिज़ार बिजान समा में चल रहे कारवाई का हवाला देकर CVI के सामने पेस नहीं हो रहे हैं कल तीसरी दफे CVI ने उनपर समन जारी किया था लेकि निसरी यादब पेस नहीं हो रहे हैं क्योंकि लगातार बिहार विपक्ष में बैठी बीजेपी इस मामले को लेकर सदन में हगामा करती दिख रही है वहीं ते जश्री यादब हो या आर्जेडी का कोई और नेता लगातार यह कर रहा है कि बिना किसी मामले के तहत इस मामले को तूल दिया जा रहा है यह बाते 2017 मे ही बंद हो गई थी इस फाइल को 2017 में ही बंद कर दिया गया था तो फिर से इस फाइल को खौलने का कहां तक आउचेती है वहीं राबरी देवी कहती है कि बीजेपी बिहार में लालु यादब से डर गई है बिहार में लालु प्रसाद यादब एक मजबूत चेहरा है और अ CBI और ED BJP के तोते के रूप में काम कर रहे हैं लगातार RJD या कह रही है क्योंकि RJD के कई नेताओं के उपर CBI और ED की दविस लगातार जा रही है छापे मारी की जा रही है रावी देवी पटना वापस आ चुकी है और बिहार विजान वंडल में चल रहे बजर सतर में परिशान किया और अब आप लोग परिशान कर रहे हैं तो जो एक नाराजगी है जो एक परिशानी में दुपर तो आब देखी जा सकती है तो अब देखना दिल्चस रहेगा कि आगे कोट क्या फैस्ता लेती है आगे इस ममले में क्या कुछ बाते निकल कर सामने आता है बिसुजित आनंद फॉस्ट भ्यार पटना